पेड़ को टॉप पर करते हैं तो पेड़ के ऊपर जो है कैंकर आ जाता है, पेड़ को बचा पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। इस वीडियो को आप अगर पूरा देखते हैं, आप जब भी टॉप वर्क करेंगे किसी बड़े पेड़ को तो आपको कैंकर की समस्या उस पेड़ के ऊपर नहीं रहेगी, यानी आपका जो पेड़ है वो स्वस्थ रहेगा, ऐसा मेरा मानना है। मेरा नाम Jittu Chauhan Orchardist है और मेरे YouTube Channel पर आप सभी का स्वागत है। जब भी हम टॉप वर्क करते हैं तो पेड़ को जो है पूरी तरह से काट देते हैं। अमूमन कोई भी टॉप वर्क करता है, आपने कोई सा भी वीडियो अभी तक देखा होगा, कहीं से भी आपने टॉप वर्क किसी से भी सीखा होगा या किया होगा या देखा होगा, आपको हमेशा यही दिखेगा कि पेड़ को जो है पूरा काट करके उसके ऊपर कलमें करनी चाहिए। दोस्तों ऐसे में क्या होता है कि पेड़ की सारी ब्रांचेस जब आप काट देते हैं और उसके ऊपर ग्राफ्ट करते हैं तो जब पौधा डॉर्मेंसी से बाहर आएगा, जब डॉर्मेंसी ब्रेक होगी पेड़ की, तो उस वक्त पेड़ जो है अपना कार्बोहाइड्रेट अपने लिए, अपना भोजन जो है वो नहीं बना पाता है, क्योंकि उसके पास पत्ते है ही नहीं है। और पेड़ के पास जो स्टोर्ड न्यूट्रिएंट्स थे वो आपने जो है, जो ब्रांचेस आपने काटी है, मोटी ब्रांचेस, उसके साथ वो भी निकल गया, जैसे यहां हम देख रहे हैं इस ब्रांच में भी। तो ये जो ब्रांच है इसमें, इसके इस मोटे भाग में प्लांट जो है न्यूट्रिएंट्स स्टोर करता है, वो तो इसमें चला गया। तो ऐसे में पेड़ जो है अब क्योंकि उसके लगभग दो महीने ऐसे निकलेंगे कि उसके पास कार्बोहाइड्रेट बनाने के लिए पत्ते नहीं होंगे, तो ऐसे में पेड़ जो है भारी स्ट्रेस के कारण किसी भी बीमारी को जकड़ सकता है या कोई भी बीमारी जो है पेड़ को जकड़ सकती है। तो इसलिए पेड़ को जब भी टॉप वर्क करें तो हमें क्या करना चाहिए कि पेड़ की एक या दो ब्रांचेस जो है नीचे सबसे लोअर लेवल पे जो ब्रांचेज होंगी उन ब्रांचेस को आप छोड़ दें। ये हमने इसलिए छोड़ा है ताकि पेड़ का शुरुआती साठ दिनों के अंदर भोजन कार्बोहाइड्रेट जो है इससे मिले, ताकि पेड़ को जो है पेड़ नीचे से पानी जो है उसके पास आए, और वो पानी तभी आएगा जब यहाँ से पानी ऊपर उड़ेगा, तब पानी नीचे से ऊपर आता है। तो इसलिए ऐसे जब भी आप टॉप वर्क करें तो पेड़ की कोई भी एक या दो ब्रांचेस, अच्छा होगा कि आप दो ब्रांचेस सबसे लोअर जो सबसे नीचे की दो ब्रांचेस हैं उनको आप छोड़ दें और बाकी पेड़ को आप टॉप वर्क कर दें। तो इससे जो है आपका पेड़ स्ट्रेस में नहीं जाएगा और पेड़ के ऊपर जो है जो कैंकर की शिकायत आती है वो कैंकर की शिकायत आपको जो है यहाँ ऐसे पेड़ के ऊपर आपको देखने को नहीं मिलेगी। दोस्तों ऐसा ही हमने पिछले साल यानी एक साल पहले हमने कुछ पेड़ों को टॉप वर्क किया था, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं ये वाली रो, ये हमने पिछले साल टॉप वर्क की थी और पिछले साल हमने जो है इसमें एक एक ब्रांचेस छोड़ दी थी। जैसे यहाँ हमने ये छोड़ दी है और आप इधर देखेंगे अगर सामने वाले प्लांट पे, इसमें तो इसमें हमने जो है ये वाली जो ब्रांच है इसको हमने छोड़ दिया था, इसको हमने छोड़ दिया था ताकि इसको जो है निरंतर भोजन मिलता रहे। तो इसका फायदा हमें क्या मिला कि बाकी जो ब्रांचेस हमने ग्राफ्ट करी उसके ऊपर आपको किसी भी तरह का पेपरी बार्क या कोई भी स्ट्रेस जो है आपको प्लांट के ऊपर नजर नहीं आएगा। और ये इसी की बात नहीं है दोस्तों, ये पूरी लाइन की बात है। पूरी लाइन आप देखेंगे पीछे तक सारी जो है कहीं भी आपको पेपरी बार्क देखने को नहीं मिलेगा, नजर नहीं आएगा आपको, कहीं पर भी कैंकर आपको नजर नहीं आएगा। और इसके साथ साथ जो ग्राफ्ट हमने करी थी वो जो है बहुत ज़्यादा ग्रोथ के साथ आगे बढ़ी है। ये प्लांट जो है ज़्यादा ग्रो नहीं हुए थे, इनकी हाइट जो है छोटी थी, लगभग साढ़े चार पाँच फीट इनकी हाइट थी, क्योंकि ये वाली जो रो है ये पत्थर के ऊपर है, यहाँ जो है दीवार है नीचे, लगभग 25-30 फीट ऊंची दीवार इस तरफ से है, जिसकी वजह से इसके यहाँ जो है ये ड्रॉट कंडीशंस यहाँ पर बनती है। और साथ ही साथ यहाँ मिट्टी जो है बहुत कम है, लगभग पौना फीट मिट्टी यहाँ पर है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो प्लांट है वो ग्रो अच्छी तरह से ग्रो नहीं कर पाए थे, बढ़िया कैनोपी जो है इनकी नहीं बन पाई थी और ऊपर से ये स्पर वैरायटी भी थी। तो अब हमने जो है इसके ऊपर जो वैरायटी लगाई ये विगरस है, जोना प्रिंस, और इसके साथ साथ जब हमने इसको इस तरह से इस टेक्निक से हमने जब इसको टॉप पर किया तो जो कलमें हमने की है उसके ऊपर बेताशा वेजिटेटिव ग्रोथ, और वो भी विदाउट एनी न्यूट्रेंट। हमने इनको जो है पूरी साल भर में कोई न्यूट्रेंट नहीं दिया है, ना ही हमने ऊपर कोई स्प्रे किया है और ना ही हमने इनको नीचे कोई, कोई खाद पानी इनको नीचे दिया है। बिल्कुल जो है इनको हमने छोड़ दिया, क्योंकि अगर हम बिना कुछ दिए पौधे पे इतनी ग्रोथ आ रही है और कुछ अगर हम डालते इसको तो फिर पेड़ कहाँ चला जाता, ये ग्रोथ कहाँ जाती। हमें जो है इसको कंट्रोल करना है। हम, हम चाहते हैं कि ये बहुत बड़ा ना जा करके ये कॉम्पैक्ट कैनोपी इसकी बने, तो उसके लिए हमको न्यूट्रेंट रोकने ही पड़ेंगे, खास करके नाइट्रोजन जहाँ से भी मिलती हो। ये ब्लॉक हमारा जो है नेचुरल farming वाला हमारा मॉडल ब्लॉक ये है, तो यहाँ पर वैसे भी हम जो है जो फर्टिलाइजर्स हैं, केमिकल फर्टिलाइजर्स, वो हम लगभग 2013 से यानी 10 साल से हमने यहाँ कोई फर्टिलाइज़र नहीं डाला है। तो ऐसे में लेकिन जहाँ से भी जीवामृत है, जीवामृत से नाइट्रोजन प्लांट को मिलता है, तो हम जीवामृत भी हमने जो है इस साल नहीं दिया है। तो ऐसे आप देखें कोई भी पेड़ जो है, सभी पेड़ बहुत ही सुरक्षित, बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत बढ़िया तरीके से जो है पेड़ हमारे grow कर रहे हैं। तो ये जो है आपको आगे तक ऐसे ही दिखेगा। तो आप अगर ये चाहते हैं कि आपका पेड़ टॉपवर्क करने के बाद बीमार ना हो, उसके ऊपर किसी तरह का कैंकर ना हो, तो आपको उसकी जो नीचे नीचे वाली ब्रांच है वो आपको अच्छा होगा कि आप दो साइड में, यानी दो ब्रांचेस साइडों पे आप जो है लोअर लेवल पे प्लांट की उनको टॉप वर्क ना करें, उनको ग्राफ्ट ना करें, उनको छोड़ दें और बाकी पूरे प्लांट को आप टॉप वर्क कर दें, ग्राफ्ट कर दें, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जहां आप पूरे पेड़ को गंजा करके, पूरे पेड़ को काट करके उसके ऊपर आप अगर ग्राफ्ट कर देते हो तो उसमें प्लांट जो है स्ट्रेस में जाता है। जैसे यहाँ हम देखते हैं ये वाला जो प्लांट है, यहाँ आप देखें ये जो प्लांट है, इस प्लांट में जो है कोई ब्रांच, यहाँ एक ब्रांच रखी है तो ये जो है वीक वीक ब्रांच है, इससे कोई फ़ायदा इसको ज़्यादा मिलने वाला नहीं है। और यहाँ पर एक ये छोटा जैसा शूट रख दिया तो इससे कोई फ़ायदा मिलने वाला नहीं है। इसका वीडियो हम ज़रूर आपको दिखाएंगे। तो ये जो प्लांट है इसके ऊपर बीमारी आने के चांसेस बढ़ जाएंगे, इसमें पेपरी बार्क, इसमें कैंकर आने के चांस जो है बढ़ जाएंगे। जबकि बाकी जो पेड़ आप देखेंगे उन सभी में हमने जो है एक एक ब्रांचेस छोड़ी हुई है ताकि पौधे का सिस्टम जो है वो लगातार काम करता रहे, इसको जो है किसी तरह की भोजन की कमी नहीं होनी चाहिए बड ब्रेकिंग के बाद में। तो आप देखेंगे इसके ऊपर भी इसी तरह की ब्रांच रखी है। ये जो ब्रांच आप इस बार छोड़ देंगे, इस ब्रांच को आपने अगले साल ग्राफ्ट करना है। जैसे हम जो है ये जो रो है जिसमें हमने पिछले साल ये एक एक ब्रांचेस छोड़ दी थी, उन एक ब्रांचेस को, एक एक ब्रांचेस को हम जो है इस बार अब ग्राफ्ट करने वाले हैं। पेड़ हमारा पूरा तैयार हो चुका है, तो अब जो एक ब्रांच हमने पिछले बार छोड़ी थी ये, इसको हम जो है अब इस बार ग्राफ्ट करने वाले हैं। ये तो आपको जो है ऐसे ही करना है, पौधे के ऊपर एक या दो ब्रांच आप छोड़ दें और उनको नेक्स्ट ईयर ग्राफ्ट करें, बाकी सबको आप सेम ईयर में ही ग्राफ्ट कर दें तो बहुत अच्छा होगा। एक दो पेड़ों में जो है हमारे जो ग्राफ्टर है वो आदत नहीं है ऐसी, उनकी आदत कैसी है, पूरे पेड़ को एक ही बार में टॉप पर करना है, जिसकी वजह से वो जो है एक दो पेड़ उन्होंने भूल दिए। मैंने पूछा भी कि भाई ये ऐसा क्यों किया है, भूल गए जी। मैंने कहा भूलने से थोड़ी होगा यार, अगला बंदा तो मर ही गया, पेड़ तो मर ही गया ना, तो भूलने से काम नहीं चलेगा, काम जो है सही तरीके से होना चाहिए। तो दोस्तों ये था आपके लिए स्पेशल वीडियो कि आप अगर टॉप वर्क करते हैं तो टॉप वर्क में कैंकर ना आए। मैं कश्मीर गया था, कश्मीर में टॉप वर्क बहुत ज़्यादा हो रहा है, बहुत लोग जो है टॉप वर्क कर रहे हैं, पुराने पेड़ों को चेंज कर रहे हैं, और वहाँ पर मैक्सिमम लोगों के ये प्रश्न थे, मैक्सिमम लोगों का ये क्वेश्चन था कि जी टॉप वर्क करने के बाद कैंकर पेड़ों के ऊपर बहुत आता है। जो हमने जो है पिछले साल ये एक्सपेरिमेंट किया था वो आप सभी को दिखाने के लिए हमने आज ये वीडियो बनाया। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अगर आप चाहते हैं कि किसी प्रॉब्लम के ऊपर मुझे वीडियो बनाना चाहिए तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। दोस्तों चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ Facebook page Jittu Chauhan orchardist को फॉलो ज़रूर करना चाहिए। आपको बता दें कि एशिया का पहला डिजिटल प्लेटफॉर्म खेतियारी एक ऐसी ऐप है जो बागवानों को घर बैठे आधुनिक बागवानी सिखाता है। बीस हज़ार के करीब लोगों ने जो है इस ऐप को डाउनलोड किया है। आपने अभी तक नहीं डाउनलोड किया तो तुरंत प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर में जाएं और लिखें K H E T Y A R I और ऐप को आज ही डाउनलोड करें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बागवानी पढ़ो फिर आगे बढ़ो। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।